हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम कारक के बारे में पढ़ेंगे। कारक क्या होते हैं बच्चों? कोई भी वाक्य होता है उसमें एक संज्ञा सर्वनाम का वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ जिन शब्द से संबंध पता चलता है उन्हें हम कारक कहते हैं। जैसे महाराज अकबर ने बीरबल को बुलाकर पूछा कि हमारे राज्य में कितने कौवे हैं। तो यहाँ पर आपने देखा अकबर का बीरबल से लिंक संबंध बताने के लिए ने, को, में, ये सब जो हैं ये कारक कहलाते हैं। बीरबल ने राजा से पूछ दो दिन का समय मांगा। तो ये जो शब्द हैं जिनसे संज्ञा सर्वनाम का वाक्य के दूसरे संज्ञा सर्वनाम से संबंध पता चलता है उन्हें हम कारक कहते हैं। कारक के भेद, कारक आठ तरह के होते हैं। कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। हर एक कारक का अपना चिन्ह होता है, पहचान होती है। जैसे कर्ता का चिन्ह होता है ने, कर्म को करण से या के द्वारा किस चीज़ से कोई काम किया जाता है तब हम करण कारक होता है। संप्रदान का कारक चिन्ह है के लिए। अपादान से जब कोई चीज़ अलग होती है किसी से तो से का प्रयोग होता है तो उसमें अपादान कारक होता है। संबंध में का के की रा रे री, अधिकरण में पर और संबोधन हे राम। इस तरह से ये कारक के चिन्ह होते हैं और इनकी पहचान होती है। अगर हम कौन, किसने, इस तरह की बातें पता चल रही है किसी वाक्य में तो वो कारक कर्ता हो गया, किसे, क्या, किसको, ये कर्म कारक। तो इस तरह से इनके अलग-अलग कारक चिन्ह को हम पहचान लेते हैं। तो कर्ता कारक क्या होता है? जब इसमें क्रिया करने वाला संज्ञा या सर्वनाम पद जो होता है वो कर्ता कारक होता है। जैसे श्रद्धा ने कहानी लिखी तो कर्ता ने, ज़्यादातर इसके बाद ने आता है। रमन वार्षिक परीक्षा की तैयारी कर रहा है, तो ये जो है कर्ता कारक हैं। इसके बाद कर्म कारक होता है जब संज्ञा सर्वनाम का वो रूप जिससे क्रिया पर असर पड़ता है। जैसे कि इसका परसर्ग ओ को होता है, जैसे कि परसर्ग बिना भी कुछ वाक्य होते हैं, जैसे नेहा बाजा बजाती है तो या हम उसको बोल सकते हैं नेहा बाजा को बजाती है, तो ये भी कर्म कारक है। छात्रों को सिखाओ तो ये भी कर्म कारक है। इस परसर्ग है इसमें को, और परसर्ग नहीं बिना के कुछ लोग पतंग उड़ा रहे हैं, तो यहाँ पर को जो है वो साइलेंट हो गया, तो इसको हम कर्म कारक कहते हैं। तो कर्म का पता लगाने के लिए हम वाक्य में किसे, किसको, इस तरह के अगर प्रश्न करते हैं तो हमें कर्म का ही आंसर मिलेगा। जैसे नेहा बाजा बजाती है, क्या बजाती है? बाजा, तो ये कर्म कारक। छात्रों को सिखाओ, किसको सिखाओ? छात्राओं को। तो इस तरह का जब सवाल पूछने पर हमें आंसर मिलता है तो वो कर्म कारक हो गए। करण कारक क्रिया करने का जो साधन है जिसके द्वारा काम किया जाता है उसे करण कहते हैं। जैसे रमा हाथ से खाती है, किससे खाती है? हाथ से, तो ये करण कारक। मेरे पिताजी कार से दफ्तर जाते हैं, किससे दफ्तर जाते हैं? कार से, तो ये करण कारक हो गया। तो वह बस द्वारा आगरा गए तो ये भी बस से, किससे आगरा गए? बस से, तो ये करण कारक है। इसके बाद संप्रदान कारक होता है चौथा, जिससे कुछ दिया जाए या जिसके लिए कुछ काम किया जाए उसे संप्रदान कारक। जैसे माता बच्चों के लिए मिठाई लाई, गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में बालकों को मिठाई दी गई, तो ये जो है संप्रदान कारक हो गए। अपादान कारक होता है जिसमें किसी वस्तु के अलग होने का पता चले, जैसे हिमालय से गंगा निकलती है तो हिमालय और गंगा अलग अलग हो गए, तो यहाँ पर ये अपादान कारक हो गया। पहाड़ से पत्थर गिरा तो पहाड़ से पत्थर अलग हुआ, तो यहाँ पर अपादान कारक हो गया। इसी तरह से संबंध कारक होते हैं जिसमें संज्ञा सर्वनाम का किसी दूसरी वस्तु के साथ संबंध पता चले। जैसे यह तुम्हारा विद्यालय है, वह मेरा घर है, किसका घर है? मेरा घर है। अली का भाई है, किसका भाई है? अली का, तो ये संबंध कारक हो गया। इसके बाद अधिकरण कारक होता है जिस शब्द के जिस रूप से क्रिया का आधार पता चले कि क्रिया कहाँ पर हो रही है। जैसे डेविड घर में है, कहाँ पर है? घर में। पेड़ पर पक्षी रहते हैं, कहाँ रहते हैं? पेड़ पर। तो इस तरह से क्रिया कहाँ पर हो रही है उसका पता चलता है, ये अधिकरण कारक हो गए। इसके बाद संबोधन कारक होते हैं जिसके संज्ञा के जिस रूप से हम उसको संबोधित करते हैं, बोलते हैं, वो संबोधन कारक होता है। जैसे कि अरे लड़के कहाँ जा रहे हो, तो इस तरह का अपोस्ट्रोफी का निशान लगाया जाता है, संबोधन का निशान लगाया जाता है। अजीत शर्मा जी आए हैं, तो ये जो शब्द हैं ये संबंध संबोधन कारक होते हैं। अब कर्म कारक और संप्रदान कारक में अंतर होता है। कर्म कारक का विभक्ति चिन्ह को होता है और संप्रदान कारक का भी विभक्ति चिन्ह को होता है, लेकिन इनके मतलब में अर्थ में भिन्नता होती है। जैसे उसने भाई को पुस्तक दी, तो इसके वाक्य में भाई को पुस्तक दी तो ये संप्रदान कारक है, मतलब भाई के लिए पुस्तक दी। उसने अली को डांटा, तो मतलब डांटना क्या हुआ, किसी क्रिया का असर हो गया, तो यहाँ ये कर्म कारक हो गया। इसके बाद करण कारक और अपादान कारक में भी अंतर होता है, जबकि करण कारक का विभक्ति चिन्ह भी से है और अपादान कारक का भी। तो लेकिन करण कारक में क्या होता है, किसी सहायता से, किसी की हेल्प से क्रिया की जाती है, किसी के द्वारा, और अपादान में अलग होने का भाव होता है। जैसे कुमार मुंबई से आया, किससे आया? मुंबई से। कुमार मुंबई से आया मतलब मुंबई से आया मतलब अलग हुआ मुंबई से, तो ये अपादान कारक हो गया। इस तरह से करण और अपादान कारक में अंतर होता है। तो क्या क्या चीज़ें सीखी, कारक क्या होते हैं? वाक्य के शब्दों में जो आपस में संबंध बताने वाले शब्द होते हैं उनको कारक कहते हैं, और हर एक कारक का कारक चिन्ह होता है जिन्हें विभक्ति चिन्ह या परसर्ग भी कहते हैं। कारक के आठ भेद होते हैं, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। इसके बाद करण कारक में से का प्रयोग साधन के रूप में, मतलब किसी चीज़ का माध्यम के रूप में भी किया जाता है, किससे कोई काम किया, और अलग होने के रूप में भी किया जाता है, उसे अपादान कारक कहते हैं। कर्म कारक में क्रिया का फल काम पर पड़ता है और संप्रदान कारक में कर्ता कुछ देने का काम करता है। तो इस तरह से ये कारक थे और कारक के प्रकार और जो एक जैसे से कारक लगते हैं देखने में उनमें भिन्नता बताई गई है, उनका अंतर बताया है। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.